नमस्कार, आप देख रहे हैं SILK TV, मैं हूं आपके साथ निशा। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। भागलपुर के औद्योगिक प्रक्षेत्र थाना क्षेत्र अंतर्गत अंबेडकर नगर में नवविवाहिता वर्षा कुमारी का खून से सना शव उसके ससुराल से बरामद हुआ, जिसके बाद परिजनों और आसपास के इलाके में सनसनी फैल गई। वहीं इसकी सूचना मिलते ही मृतका के पिता सहित कई परिजन मौके पर पहुंचे तो देखा कि उनकी पुत्री वर्षा का शव पलंग पर पड़ा हुआ था और उसके गले पर काले दाग के निशान थे, जबकि हाथ में चाकू भी दिखाई दिया। इधर परिजनों ने इसकी जानकारी तुरंत औद्योगिक थाना क्षेत्र की पुलिस को दी, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस टीम ने शव को कब्जे में लेकर मामले की छानबीन शुरू कर दी। वहीं मृतका के पिता और परिजनों ने अपने दामाद वर्षा के पति, ससुर, ननंद और भांजे पर उनकी बेटी की हत्या करने का आरोप लगाया है। पीड़ित पिता ने कहा कि 25 जनवरी 2022 को उन्होंने अपनी बेटी वर्षा कुमारी की शादी अंबेडकर नगर 0 माइल निवासी वासुदेव पासवान के पुत्र संदीप राज के साथ की थी, जिसमें उन्होंने दहेज भी दिया था। लेकिन शादी के बाद उनके दामाद ने 4 लाख रुपया और 1 लाख रुपये के मोबाइल की मांग शुरू कर दी। उन्होंने बताया कि इस मांग के पूरा नहीं होने के कारण उनका दामाद वर्षा को अपने मायके नहीं आने देता था और ना ही मायके वालों को ही अपने घर आने देता था। परिजनों ने बताया कि फोन पर बात करने पर भी वर्षा का पति अक्सर उसकी पिटाई करता था और आज उनके दामाद ने उन्हें फोन कर वर्षा की मौत हो जाने की खबर दी, जिसके बाद वे सभी बेटी के ससुराल पहुंचे तो देखा कि पलंग पर उनकी बेटी मृत अवस्था में पड़ी हुई थी। साथ ही मृतका के पिता और परिजन अपनी बेटी के हत्यारे को सजा दिलाने और कानून से इंसाफ की गुहार लगाते दिखे। वहीं फिलहाल पुलिस ने मृतका के पति संदीप राज और ननंद को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी है, जबकि शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है।
बेटी का शादी सर 25 जनवरी 2023 को हुआ था और मैं अपनी बेटी को दहेज भी दिया था। दहेज के कारण जो है 5 लाख रुपया मांग रहा था कि और दो, संदीप और उसकी ननद।
कौन कौन? हाँ, संदीप कौन है?
संदीप सर वर्षा का हस्बैंड है, मेरा दामाद है सर, जो बार बार पैसा का मांग कर रहा था, लेकिन पैसा नहीं देने के कारण मेरी बेटी को हम ना मेरे यहाँ आने देता था और न हम लोग को जाने देता था। अगर तुम्हारा बाप माँ मेरे दरवाजे पर नहीं चढ़ सकता है, देहरी पर नहीं चढ़ सकता है, ये ज्योति का कहना था। और बोला कि 5 लाख रुपया जब तक नहीं देगा तुम्हारा बाप मेरे दरवाजे पर नहीं आवेगा, नहीं चढ़ेगा। सर हम गरीब आदमी हैं, हम बेटी का दहेज पहले भी 10 लाख 7 लाख रुपया खर्चा करके सर बेटी का शादी धूमधाम से, बड़ी धूमधाम से किए हैं और दहेज भी दिए थे, फिर भी दहेज पर दहेज मांगते जा रहा था सर। हम गरीब, सोना का चैन, अंगूठी सब चीज़ दिए हैं उसको।
हमको तो बहुत खुशी था, लेकिन वो लोग को खुशी नहीं था।
क्या करता क्या करता था लड़का?
लड़का कुछ नहीं करता था, लड़का बाप का कमाई पे पलता था।
हम्म।
आज क्या पता चला?
आज कुछ पता नहीं चला, सिर्फ वही बोला कि आप लोग आइए, वर्षा खत्म हो गई है। तब हम लोग सबको फ़ोन किए और अपना रोना धोना किए। बस यहाँ आके अपना हम देखे तो वर्षा बेड पे अथी हुआ, चाकू था हाथ में, घुलटी हुई थी, हाथ में चाकू भी था सर।
चाकू भी था हाथ में। हम्म।
और रोज कहता था कि तुम माँ के जा करके 5 लाख रुपया लेके आओ, नहीं तो तुमको मारेंगे, बाप माँ को दरीब चढ़ने नहीं देंगे हम, पैसा लेके आएगा तब तुमको चढ़ने देंगे।
हम्म।
1 लाख का मोबाइल सर मांग रहा था वो कि 1 लाख का तुम हमको मोबाइल दिलवा अपना बाप माँ से,
हम्म। हम्म।
लेकिन वो नहीं जाती थी कि हम कैसे, मेरा माँ बाप इतना कर्जा करके शादी किया है, हम कैसे हम 1 लाख का मोबाइल मांगेंगे और 5 लाख रुपया मांगेंगे।
हम्म।
शादीशुदा महिला है, 0 माइल की घटना है ये। और ये पुलिस को सूचना मिली थी कि एक लड़की को जो शादीशुदा है उसकी लाश मतलब बरामद हुई है, या तो फांसी लगा लिया गया है या फिर उसको किसी ने जानबूझ के फांसी लगा के लटका दिया गया है। तो तुरंत पुलिस त्वरित कार्रवाई करते हुए 0 माइल के थाना वहाँ पहुँची है और जैसा बताया गया, जिस तरह का शिकायत किया गया, उसी हिसाब से उसके हस्बैंड को और उसकी बहन को, जो ननद है, उसको लाया गया है। बाकी जांच चल रहा है, जो भी मेडिकल रिपोर्ट आएगा उसी हिसाब से आगे कार्रवाई की जाएगी।
इस दोनों की गिरफ्तारी
अभी प्रथम दृष्टया 304 बी का केस नजर आ रहा है और उसी दिशा में काम हो रहा है और जैसे और तथ्य आएंगे, मेडिकल रिपोर्ट आएगा, फिर आगे कार्रवाई होगी।
तो दो।
bhagalpur में अपराध का ग्राफ लगातार बढ़ता ही चला जा रहा है। आए दिन लूटपाट, नशीले पदार्थ का अवैध व्यवसाय और गोलीबारी की घटनाएं देखने को मिल रही है, जिससे पुलिसिया व्यवस्था पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। पुलिस के नाक के नीचे फल फूल रहे इस तरह के व्यवसाय कर आपराधिक घटनाएं जहां पुलिस प्रशासन के लिए चुनौती बनती जा रही है, वहीं इस पर लगाम लगाने को लेकर bhagalpur पुलिस कई हथकंडे अपना रही है। बीते कुछ दिनों में bhagalpur पुलिस की ओर से कई कांडों को उद्भेदन किया गया, जिसमें गिरफ्तार किए गए कई अपराधियों को सलाखों के पीछे भेज दिया गया, लेकिन बावजूद इसके अपराध का ग्राफ नीचे नहीं आ रहा है, जिसको लेकर bhagalpur एसएसपी आनंद कुमार ने पुलिसिया कार्रवाई में और तेजी लाने का निर्देश पुलिस पदाधिकारियों को दिया। वहीं इसके बाद सक्रिय हुई पुलिस टीम ने कई कांडों का उद्भेदन करते हुए कई अपराधियों को गिरफ्तार करने की जानकारी प्रेस वार्ता के माध्यम से दी। बता दें कि जिले के विभिन्न थाना क्षेत्रों में पिछले 2 माह के अंदर लूटकांड की 4 वारदातों का पुलिस ने उद्भेदन किया है और इन चारों घटना में पुलिस ने 10 अपराधियों की गिरफ्तारी कर ली है। इसके अलावा पुलिस टीम ने लूटे गए सामान की बरामदगी के साथ एक देसी पिस्तौल और एक जिंदा कारतूस भी बरामद किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में औद्योगिक थाना क्षेत्र, लोधीपुर थाना और शाहकुंड में हुई लूट का भी पुलिस ने उद्भेदन किया है।
अमरपुर तक बस से आया, फिर बस से एक कार में बैठता है, उसके जानने वाले लोग थे और उस कार में कजरैली थाना के आसपास 4 बाइक से उस कार को लोग रोकते हैं। 4 लोग थे और उनके पास पिस्टल था और कार को रोकते हैं, कार के अंदर बैठते हैं और उस कार के साथ चले आते हैं दो लोग को किडनैप करके और इस लड़के को वहीं छोड़ देते हैं। फिर ये लड़का वहाँ स्टेशन तक पहुँचता है बस करके और इस तरीके की इसने कहानी एक बनाई। तो इसके बाद हम, क्योंकि मामला संगीन था, तो हम लोग ने तुरंत डीएसपी लॉ एंड ऑर्डर को सूचित किया और उनको इसमें इन्वेस्टिगेशन में लगाया। और फिर उन्होंने वहाँ पे लड़के के साथ गए जहाँ पर ये घटना हुई थी, सीसीटीवी फुटेज देखे गए और सीसीटीवी फुटेज में उसकी पुष्टि नहीं हो पाई उस इंसिडेंट की। तो हम लोग को शक हुआ कि ये लड़का सही बोल रहा है कि गलत बोल रहा है। फिर हम लोग ने उस लड़के का ही सीडीआर निकाला, फिर उससे ट्रैक किया कि इसका मूवमेंट क्या है। तो जो वो टाइमिंग बता रहा था कि इतने टाइम वहाँ पे घटना हुआ और इतने टाइम हम स्टेशन पहुँचे, तो वो मिसमैच कर रहा था। तो मिसमैच हुआ तो हम लोग को और शक हुआ, तो हम लोग ने उससे ढंग से इंट्रोगेशन किया तो पता चला कि ये लड़का फाइनेंशियल फ्रॉड का शिकार था और जिसके तहत ये इसने अपने फादर का 7 लाख करीबन फाइनेंशियल फ्रॉड में खो दिया। तो उस भय से ये घर नहीं जाना चाह रहा था और ये खगड़िया से अपनी फुआ यहाँ से निकला और bhagalpur स्टेशन पे ही रुका था और मतलब क्योंकि डिप्रेस था इसलिए इस वजह से घर नहीं जाना चाह रहा था और इसी वजह से इसके फादर ने कंप्लेन किया। और जब पुलिस को बरामद हुआ तो इसने ये मनगढ़ंत लूट की कहानी हम लोग को बताई।
bhagalpur के हबीबपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत सदरुद्दीन चक में बीती रात चोरों ने जदयू नेता के घर चोरी की घटना को अंजाम दिया है। चोरों ने घर में रखे 10,000 रुपया समेत 3 मोबाइल भी घर से उड़ा लिया। वहीं घटना को लेकर जदयू नेता सरफराज ने बताया कि गुरुवार की रात वे अपने घर में सोए हुए थे, तभी दीवार फांद कर चोर घर में घुस गया और पर्स में रखा 10,000 रुपया और 3 मोबाइल की चोरी कर ली। साथ ही बताया कि शुक्रवार की सुबह जब उसकी आंख खुली तो वहां से उसका मोबाइल गायब था, जिससे उसे चोरी की घटना का एहसास हुआ और तुरंत मामले की सूचना हबीबपुर पुलिस को दी गई। इधर हबीबपुर पुलिस चोरी की घटना की जानकारी मिलने पर मौके पर पहुंची और चोरों का पता लगाने में जुट गई है। bhagalpur के सीपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत बरमसिया गांव में प्रेमिका से मिलने आए प्रेमी को गांव वालों ने पकड़कर जमकर पिटाई कर दी। बताया जा रहा है कि बरमसिया निवासी अंजू देवी को राजमहल झारखंड के इंतखाब अंसारी उर्फ सूरज अंसारी से रॉन्ग नंबर पर प्यार हो गया और प्यार इस कदर परवान चढ़ा कि अपनी प्रेमिका से मिलने के लिए उसका प्रेमी सूरज अंसारी प्रेमिका के घर पहुंच गया, लेकिन ग्रामीणों को इसकी जानकारी मिलते ही लोगों ने उन दोनों को पकड़कर जमकर पिटाई कर दी। वहीं इसकी जानकारी मिलते ही सीपुर थाना अध्यक्ष सुधांशु शेखर ने त्वरित कार्रवाई करते हुए विकास कुमार को घटनास्थल पर भेजा, जिसके बाद पुलिस टीम ने दोनों प्रेमी प्रेमिका को अपने कब्जे में ले लिया और घायल अवस्था में इलाज के लिए पीरपैंती रेफरल अस्पताल में भर्ती कराया। नाथनगर थाना क्षेत्र अंतर्गत चंपा नदी पुल के समीप सुजापुर bhagalpur SULTANGANJ मुख्य मार्ग पर ऑटो और कार में आमने सामने की जबरदस्त भिड़ंत हो गई, जिसमें हरपुर से bhagalpur जा रहे ऑटो पर सवार शाहकुंड थाना क्षेत्र हरपुर के रहने वाले 6 यात्री सवार थे, जबकि कार bhagalpur से सुल्तानगंज की तरफ जा रही थी। इस घटना में ऑटो पर सवार 3 पुरुष, 2 महिला और एक छात्रा समेत 6 यात्रियों में से एक रामाशीष शर्मा गंभीर रूप से जख्मी हो गए, जबकि एक अन्य यात्री दिनेश प्रसाद शर्मा भी घायल बताए जा रहे हैं। इसके अलावा ऑटो पर सवार तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय में पीजी की परीक्षा देने जा रही छात्रा सिंपी कुमारी को भी इस घटना में चोट आई है। वहीं सड़क दुर्घटना की जानकारी मिलने पर नाथनगर पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और सभी घायलों को इलाज के लिए मायागंज अस्पताल में भर्ती कराया।
एग्जाम था, हम पढ़ रहे थे, बस पता नहीं शायद आगे से कुछ आया गाड़ी और साइड से टक्कर मार दिया।
जी। जोरदार धक्का। आप लोग कितने लोग सवार थे गाड़ी में?
हम लोग थे 5 लोग थे और एक ड्राइवर था।
कहाँ से आप कहाँ जा रहे थे?
हरपुर से जा रहे नाथनगर।
क्या
इधर से हम लोग जा रहे थे ऑटो से, इधर से bhagalpur जा रहे थे ऑटो में।
किधर से? ऑटो अपने साइड जा रहा था।
हाँ, साइड जा रहा था एकदम बायां साइड उल्ट किया तो यहीं उल्टा है, उधर दाहिने उधर से जा रहा था।
कहाँ से आप लोग आ रहे थे?
हरपुर से,
हरपुर कहाँ है, कौन थाना?
शाहकुंड थाना।
शाहकुंड से bhagalpur जा रहे थे।
हाँ।
अब वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, फौरन लौटेंगे, देखते रहिए SILK TV.
मेरा नाम नूर आलम हुआ, गोपालगंज से हैं। हमको शुगर लमसम 3 साल से था। 3 साल पहले मालूम चला तो हमने आयुर्वेद का दवा खा रहे थे, पर कभी उसमें कम हो जा रहा था, कभी ज़्यादा हो रहा था। यूट्यूब के माध्यम से डॉक्टर साहब का मालूम चला, हम यहाँ आए, आकर दिखाए हैं। लमसम लगातार 5 महीने 4 महीने के आसपास दवा खाए हैं। अभी 3 महीने से 2 महीने से दवा हम नहीं खा रहे हैं, फिर भी मेरा एक 139 है। सब कुछ खाने के बाद शरीर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ अच्छा है। यहाँ आने के बाद अच्छा लगा।
ब्रेक के बाद फिर से एक बार आपका स्वागत है। बढ़ते अगली खबर की ओर। bhagalpur शहर में हैरान करने वाली एक तस्वीर देखने को मिली, जिसमें एक अकेली लड़की खलीफाबाग चौक के पास एक नवनिर्मित मकान में पहुंचती है और वहां से खुद एक लड़के का कॉलर पकड़कर खींचते हुए बूढ़ानाथ मंदिर ले जाती है, जहां लड़की शादी करने के लिए लड़के से काफ़ी जिद करती है और इस बीच काफ़ी देर तक दोनों के बीच हाई वोल्टेज ड्रामा चलता है, लेकिन लड़का अपने परिवार वालों की सहमति लेने की बात करता रहा। युवती का नाम करिश्मा बताया जा रहा है, जो नाथनगर मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र के भतौड़िया गांव की रहने वाली है, जबकि लड़की के गिरफ्त में दिख रहा युवक भतौड़िया का रहने वाला रोहित कुमार है। दरअसल यह एक प्रेम प्रसंग का मामला है, जिसमें 2 साल से करिश्मा और रोहित के बीच प्रेम प्रसंग चल रहा था, जबकि इस बीच प्रेमी प्रेमिका ने आपस में शारीरिक संबंध भी बनाया और जब प्रेमिका ने रोहित पर शादी के लिए काफी दबाव बनाना शुरू कर दिया तो एक दिन युवक ने करिश्मा की मांग में सिंदूर भरकर घर भेज दिया, लेकिन घर वालों ने लड़की को घर से भगा दिया। वहीं इसके बाद प्रेमिका ने महिला थाने में अपने प्रेमी के खिलाफ रेप का मामला दर्ज करा दिया। बताया जा रहा है कि इस मामले में युवक को कोर्ट से बेल मिल चुका है।
लेकिन प्रेमिका फिर से रोहित कुमार पर शादी करने का दबाव बना रही है, जिसको लेकर बूढ़ानाथ मंदिर परिसर में हाई वोल्टेज ड्रामा चलता रहा। इधर प्रेमिका करिश्मा ने कहा कि अगर युवक उससे शादी नहीं करता है तो वह जहर खाकर अपनी जान दे देगी। हालांकि मेरी जानकारी के अनुसार युवती की शादी पहले ही हो चुकी है और उसका पति रेप केस में उम्र कैद की सजा काट रहा है। वहीं घंटों चले इस ड्रामे के दौरान मंदिर के पास लोगों की भीड़ जुट गई, जबकि वहां से गुजर रही जोगसर पुलिस की गश्ती गाड़ी भीड़ को देखकर मौके पर पहुंची और प्रेमी जोड़े को गाड़ी में बैठाकर थाने ले गई। बताया जा रहा है कि पुलिस ने थाने में दोनों से पूछताछ करने के बाद उन दोनों के परिजनों को भी थाना बुलाया है।
जानते हैं, बोला कि हम शादी ब्याह करेंगे, ये अपना घर पे हमको लेकर गया सिंदूर दे करके, और वहाँ गए तो उसका माता पिता पूरा परिवार ने हमको मार मार के भगा दिया घसीट करके। तो हम डायरेक्ट आए, ये बोला कि हम शादी ब्याह नहीं करेंगे, तो हम डायरेक्ट थाना आए, थाना में मेरा केस नहीं लिया। तब हाँ, मेरे साथ रेप किया इसने, मेरे साथ गलत किया, इसका भाई सब ने भी हमको पकड़ धकड़ पूरा करने लगा, मारपीट भी किया था मेरे साथ।
गलत भी किया तुम्हारे साथ ही।
हम थाना आए, थाना आए तो मेरा केस नहीं लिया। तब हम महिला मसूदनपुर थाना, तब हम आए महिला थाना, महिला थाना में मेरा केस लिया, मेरा रिपोर्ट बनाया सब। तब इसने फोन किया हमको, देखिए तुम ज्यादा केस को नहीं बढ़ाओ, मत बढ़ाओ, यही बोलने लगा, हम तुमसे शादी करेंगे जो तुम केस मत बढ़ाओ, आगे नहीं बढ़ाइए। हम नहीं बढ़ाने लगे केस को, इसके ऊपर केस हुआ तो जैबे करेगा ना पुलिस। पुलिस जाने लगा इसका घर पे, ये मतलब बेल का शुरुआत करने लगा, तब भी इसने फोन किया हमको कि हम तुमसे शादी करेंगे, तुमसे शादी। एक तारीख को हुआ था, 1 जनवरी को मेरा घटना, ये घटना हुआ था।
ये हमको ज़बरदस्ती लाई है।
क्या है, क्या हुआ है, क्या हुआ है?
हाँ, क्या हुआ था, पहले मेरे ऊपर रेप केस किया था, रेप केस हम बेल करा चुके हैं।
हाँ हाँ
अब ये जो हमको ज़बरदस्ती बोला कि शादी करो और इससे कोई बात नहीं।
हाँ
जब पहले हम हुआ तब बोले मेल कर लो, मेल कर लो, ये नहीं की।
हाँ
उसके बाद हम अपना बेल करा लिए।
हाँ।
अब इसका ये का ऐसे कर रहे हैं मेरे साथ
कहाँ से गट्टा पकड़ के लाई तुमको?
है। हम अपना काम कर रहे थे साइड पे है, वहाँ बोला कि नहीं ऐसे तुम यहाँ बैठे हो, हम ऐसे ऐसे है, जो झूठो बोल रही है, हमको मेरे साथ कोई बात नहीं हुआ है।
कहाँ से पकड़? और वहाँ क्या की? वहाँ शादी करने के लिए आई?
क्या नहीं ज़बरदस्ती बोला कि चलो शादी करना होगा तुम मेरे साथ।
अभी बोला है ना सर, पूछिए।
हाँ अभी अभी बोलो। हाँ क्या गलत काम उस टाइम किया था, मेरा रेप हो ही गया, मेरे ऊपर रेप केस करिए दिया।
गलत काम किए उसके साथ? गलत किए थे।
क्या गलत किए थे, जबरदस्ती रेप किए थे, रेप केस कर भी क्या, तब क्या दिक्कत है? हाँ तो वही बात, रेप जो है ना, रेप केस में हमको फंसा दिया गया है। हम है शादी करेंगे, गार्जियन जो बोलेगा वही होगा।
शादी करोगे इससे?
bhagalpur में शादी का एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है, जिसमें bhagalpur के शाकचक थाना क्षेत्र अंतर्गत लालूचक भट्टा अपने रिश्तेदार की शादी में मुंबई से बारात में शामिल होने आए एक युवक देवी लाल को दुल्हन की एक दोस्त खुशबू से पहली ही नज़र में प्यार हो जाता है और बिना समय गवाए लड़के ने तुरंत लड़की को शादी के लिए प्रपोज कर दिया, जिस पर लड़की ने भी तुरंत अपनी सहमति दे दी।
और गुरुवार को दोनों ने भागलपुर में कोर्ट में अपनी शादी कर ली। वहीं इसको लेकर खुशबू कुमारी सिंह ने कहा कि वो अपनी दोस्त की शादी में गई थी, जहां उन दोनों की नजरें मिली और प्यार हो गया, जिसके बाद उन्होंने शादी करने का फैसला लेकर कोर्ट मैरिज कर लिया। इधर मुंबई वासी देवीलाल मंडराय ने कहा कि वो मुंबई के बदलापुर थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं और एक शादी समारोह में खुशबू पसंद आ गई और जिसके बाद उन्होंने शादी करने का प्रस्ताव खुशबू के समक्ष रखा, जिसके बाद उनकी सहमति मिलते ही उन दोनों ने शादी कर ली।
फर्स्ट टाइम जब ये शादी में आए हुए थे लड़की में, तब मैं इनसे मिली थी।
हम्म। हम्म। कैसे प्यार हुआ था इसके?
अब प्यार कैसे, वो तो बस देखा प्यार हो गया और क्या।
पहले प्रपोजल कौन किया था?
उन्होंने किया था
क्या बोला?
क्या कहा था, तो डायरेक्ट बोलते शादी करोगे आप मेरे से? मैंने कहा मम्मी से बोलो मुझे क्या, तो फिर मम्मी से बात कराई उन्होंने, अब जाके शादी हुई।
हाँ। हम्म।
मैं सबसे पहले अपनी पत्नी से मिला था शादी में, दोस्त की शादी थी, वहाँ पे मैं उनसे मिला।
हम्म। हम्म।
मुझे इतनी अच्छी प्रिय लगी कि मैंने इनसे प्रस्ताव रखा शादी का, विवाह का।
हम्म।
ये बात हमने इनकी मम्मी को बताया, इनकी मम्मी राजी हो चुकी।
हम्म। हम्म।
फिर हमने यहाँ पर भागलपुर आकर अपनी पत्नी से विवाह कर लिया।
कहाँ के रहने वाले तुम?
हम मुंबई के रहने वाले हैं, प्यार कैसे हुआ था?
अच्छा, प्यार करते?
प्यार करते हैं।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।